ये है nothing की तरफ से आने वाला CMF phone 1 और ये स्मार्टफोन मेरे पास बहुत पहले आ चुका था, मैंने इंस्टाग्राम पे पोस्ट भी डाला हुआ था। अगर आपने फॉलो नहीं किया अभी तक इंस्टाग्राम में, then do follow me on Instagram, link is in the description box below. But अभी तक मैंने इसका अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू नहीं किया था। इसके मेनली दो रीजन थे। फर्स्ट वन की जो बड़े-बड़े टेक यूट्यूबर हैं जिन्होंने इसका अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू किया हुआ था, उसमें से बहुत सारे लोग इससे संतुष्ट नहीं थे, खास करके इसके कैमरा से। कुछ लोग इसके बॉडी को बहुत ज़्यादा चीप प्लास्टिक कह रहे थे और इस स्मार्टफोन का बैक पैनल चेंज करते वक्त कुछ क्रिएटर्स का बैक पैनल जो है वो टूट गया था। और कुछ लोगों को इस स्मार्टफोन का design बहुत अच्छा लगा था, इसकी यूआई की बहुत सारे लोगों ने तारीफ भी की थी। सो मैं जल्दी में रिव्यू नहीं बनाना चाहता था, मैं चाहता था कि और क्या-क्या खामियां हैं इस स्मार्टफोन की देख लेता हूँ और खुद इसको टेस्ट कर लेता हूँ अच्छी तरीके से और फिर video बनाता हूं ताकि आप लोगों का ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प हो सके। और दूसरा जो रीज़न था अनबॉक्सिंग video नहीं बनाने का, वो था कि इस स्मार्टफोन के बॉक्स में बहुत ज़्यादा कुछ था भी नहीं, सिर्फ ये स्मार्टफोन था और इसका चार्जिंग केबल और एक सिम इजेक्टर टूल। सो अब इस स्मार्टफोन को मुझे टेस्ट करते हुए करीब करीब 20-25 दिन हो चुके हैं एंड मुझे लगता है कि now I am ready to review this smartphone because मैंने भी इस स्मार्टफोन में बहुत कुछ एक्सपीरियंस किया है पिछले 20-25 दिनों में। सो, अगर आपके पास CMF का फ़ोन 1 है या लेने का प्लानिंग कर रहे हैं, देन ये video आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। So make sure to watch this video till the end. और अगर आपको video अच्छा लगता है तो प्लीज़ video को लाइक कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Let's get started. So first let's talk about the design. So design इस स्मार्टफोन का नो डाउट बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी तरीके से एक नया लुक देने की कोशिश की है और ऐसा है कि इसका आप बैक पैनल चेंज कर सकते हैं और दूसरा बैक पैनल लगा भी सकते हैं। और मैंने इसका एक बैक कवर भी मंगाया हुआ था, इसमें आपको स्क्रू ड्राइवर वगैरह मिल जाते हैं, नट मिल जाते हैं, ताकि आप आसानी से इसके बैक पैनल को खोल सको और बदल सको। बट एक प्रॉब्लम मैंने नोटिस किया कि इसके कुछ वीक पॉइंट्स हैं, जैसे कि इसके पावर बटन के सामने, इसके चार्जिंग पॉइंट के सामने, सिम इजेक्टर टूल के सामने और इसके वॉल्यूम रॉकर के सामने। सो अगर आप एक नौसिखिए हैं, बहुत अच्छी तरीके से बैक पैनल खोलना नहीं आता है, तो ज़्यादातर चांसेस है कि इन पॉइंट्स में ये स्मार्टफोन का बैक कवर आसानी से आपसे टूट सकता है। सो ये चीज़ आपको ज़रूर ध्यान में रखना है बैक पैनल को चेंज करते वक्त। दूसरा जो एक चीज़ अच्छा नहीं लगा इस स्मार्टफोन का कि ये स्मार्टफोन पंद्रह हज़ार रुपये का है और पंद्रह हज़ार के स्मार्टफोन के लिए सिर्फ बैक पैनल पंद्रह सौ रुपये का कौन खरीदेगा यार। बट हाँ, अगर आप कलर चेंज करने के शौकीन हैं तो मुझे लगता है कि ये एक अच्छा ऑप्शन है आप लोगों के लिए। खैर इसका जो ये वीगन लेदर वाला बैक कवर है बहुत अच्छा मुझे लगा, ग्रिप बहुत अच्छा बनाता है हाथों में और फिसलने नहीं देगा आपका हाथ। लेकिन इसके ऊपर कवर लगाने की कोशिश मत कीजिएगा, क्योंकि इसके ऊपर भी अगर आप कवर लगाते हो ना तो इसका design जो है ना वो बिल्कुल छुप जाएगा और अच्छा नहीं दिखेगा। बाकी सच में मुझे इसके design से कोई शिकायत नहीं है, बहुत अच्छा design है। Now let's talk about the screen. Screen में एक ही चीज़ का शिकायत है कि इसके बेजल्स थोड़े ज़्यादा ही मोटे हैं प्राइस के हिसाब से, बट इन लोगों ने सिमेट्रिक बेजल्स बनाने की कोशिश की है और इसी वजह से आप देख सकते हैं कि इस स्मार्टफोन का जो चिन जो है वो बेजल से मिलता जुलता है, थोड़ा सा ज़्यादा चिन है बट आपको वैसा नज़र नहीं आएगा क्योंकि इसके बेजल्स थोड़े मोटे हैं। ये काइंड ऑफ डिसअपॉइंटिंग थिंग लगा मुझे। बट बाकी स्क्रीन से कोई शिकायत नहीं है क्योंकि इसमें आपको ओलेड डिस्प्ले दिया गया है विथ 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और ऐसा कोई आपको जिटरी या लैग महसूस नहीं होगा। बहुत अच्छी तरीके से काम कर लेता है, कलर बहुत अच्छे प्रोड्यूस कर लेता है। यूट्यूब में आप 4K HDR video play कर सकते हो और कलर बहुत अच्छे निखर कर आते हैं। और ये इस प्राइस रेंज के स्मार्टफोन में बहुत रेयर है कि 4K HDR video play कर ले। रिसेंटली मैंने रिव्यू किया था मोटोरोला एज फिफ्टी फ्यूजन का, ये बाईस तेईस हज़ार के आसपास का आता है ये स्मार्टफोन और इसमें भी H D R video play नहीं होता है। और मोटोरोला का ही एक स्मार्टफोन है जी एटी फाइव, उसमें भी H D R video play नहीं होता और उसमें तो फोर के भी video प्ले नहीं होता है। सो, उसके हिसाब से देखा जाए तो मुझे ये स्मार्टफोन बहुत अच्छा लगा इन टर्म्स ऑफ स्क्रीन, क्योंकि आउटडोर विजिबिलिटी भी इसका बहुत अच्छा है। आउटडोर अगर आप हार्श सनलाइट में निकलते हैं ना तो उतना आपको खास प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। I really love the screen of this smartphone. So the multimedia consumption of this smartphone is really great. और जब हम मल्टीमीडिया कंजम्पशन की बात कर रहे हैं तो इसके स्पीकर को कैसे भूला जा सकता है। इस प्राइस रेंज के ज़्यादातर स्मार्टफोन में आपको उतने अच्छे स्पीकर देखने को नहीं मिलते हैं और डुअल स्टीरियो स्पीकर तो भूल ही जाओ। खैर इस स्मार्टफोन में भी आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर नहीं दिया गया है, but I would say one speaker is enough for this smartphone because it's really very loud और आपको वैसा डुअल स्टीरियो स्पीकर का कमी नहीं खलेगा। बहुत अच्छा है, लाउड है, क्लियर साउंड प्रोड्यूस करता है, बेस आपको इसके अच्छे देखने को मिल जाते हैं और कुल मिलाकर इसका मल्टीमीडिया कंजम्पशन जो है ना आपका बहुत अच्छा होने वाला है। अगर आप यूट्यूब video वगैरह बहुत ज़्यादा देखते हैं, सोशल मीडिया बहुत ज़्यादा स्क्रॉल करते हैं, देन उसके लिए भी इसका स्क्रीन, इसका स्पीकर बहुत अच्छा है। Now let's talk about the most important part of this smartphone. Yes, the brain of this smartphone, the processor. तो इस स्मार्टफोन में दिया गया है मीडियाटेक डायमेंसिटी 7300 का प्रोसेसर। और अगर आपको याद होगा तो nothing ने एक nothing phone 2A नाम से फोन लॉन्च किया हुआ था कुछ महीनों पहले और उससे इसका प्राइस कम है। उस स्मार्टफोन में प्रोसेसर दिया गया था मीडियाटेक डायमेंसिटी 7200 प्रो का प्रोसेसर और इसमें दिया गया है 7300 का चिपसेट। तो एक नॉर्मल इंसान जिसको प्रोसेसर के बारे में उतना ज़्यादा नॉलेज नहीं है वो तो यही कहेगा कि हाँ 7300 is better than 7200 pro, but reality ऐसा नहीं है। वेल, दोनों ही प्रोसेसर सेम कोर पर क्लॉक्ड हैं, बट इसका जो परफॉर्मेंस कोर है वो हायर क्लॉक स्पीड पर क्लॉक्ड नहीं है। इसी की वजह से इन दोनों स्मार्टफोन के AnTuTu स्कोर में भी आपको अच्छा खासा डिफरेंस देखने को मिल जाता है। बट नॉर्मल जो पब्लिक है जिनको प्रोसेसर के बारे में उतना ज़्यादा नॉलेज नहीं है वो ईजिली कंफ्यूज हो सकते हैं between Dimensity 7200 Pro and Dimensity 7300। तो देखो ऐसी बात नहीं कि प्रोसेसर खराब है, प्रोसेसर बहुत अच्छा है। इनफैक्ट मैं कहूँगा कि इस प्राइस रेंज की किसी भी स्मार्टफोन में, मतलब बहुत कम ना के बराबर स्मार्टफोन में आपको इतने अच्छे प्रोसेसर देखने को मिलते हैं। और यही चीज़ को टारगेट किया है nothing वालों ने कि यूज़र एक्सपीरियंस अच्छा दिया है, प्रोसेसर अच्छा दिया है, ताकि लोगों को लगे कि हाँ nothing जो है अपने कम प्राइस रेंज के स्मार्टफोन में भी अच्छे प्रोसेसर दे रहा है, अच्छे यूज़र एक्सपीरियंस दे रहा है। भले ही कुछ कुछ चीज़ों में कटौती की गई है, बाकी प्रोसेसर बहुत अच्छा है इस स्मार्टफोन का। अगर आप गेमिंग वगैरह भी करते हैं ना तो इस प्राइस रेंज के हिसाब से आप बहुत अच्छा गेमिंग कर सकते हैं। मैंने BGMI खेल के देखा है, आपको लैग वगैरह देखने को नहीं मिलेगा, अच्छा से चल जाएगा, बहुत अच्छे तरीके से आप खेल सकते हो। लेकिन क्या इससे डे टू डे टास्क में या फिर मल्टीटास्किंग में कोई इफेक्ट देखने को मिलेगा? तो देखो, nothing ने अपनी यूआई को इतने अच्छी तरीके से design किया है ना कि आपको वैसा मतलब लैग या जिटरी इशू देखने को नहीं मिलेगा। nothing का यूआई मुझे सच में बहुत अच्छा लगा, सुपर क्लीन यूआई है, कोई ब्लोटवेयर नहीं, कोई ऐड नहीं, और इस प्राइस रेंज के स्मार्टफोन में आप ये भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो। और उसे भी अच्छा आपको लगेगा इसके ऐप ओपनिंग क्लोजिंग का animation, cool icons, app lock and dual app का फीचर्स भी दिया गया है। साथ ही इसमें आप कॉल रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं, और सिर्फ नॉर्मल कॉल ही नहीं, व्हाट्सएप कॉल भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, which you can't expect in this price range smartphone. In fact आप हायर प्राइस रेंज के स्मार्टफोन में भी ये व्हाट्सएप कॉल रिकॉर्डिंग वाला फीचर को एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो। इसके अलावा इसमें आपको दो साल का एंड्रॉयड अपडेट एंड तीन साल का सिक्योरिटी पैच का अपडेट देखने को मिलता है, जो कि इस प्राइस रेंज के स्मार्टफोन के लिए मुझे लगता है कि ठीक है, बहुत ज़्यादा कम भी नहीं है और बहुत ज़्यादा भी नहीं है। Now the biggest weak point of this smartphone, let's talk about the camera, जिसकी बुराई मैंने बहुत ज़्यादा सुनी है, और जब मैं इसको टेस्ट कर रहा था तब मुझे महसूस हुआ कि हाँ, लोग इसकी क्यों इतनी ज़्यादा बुराई कर रहे हैं, क्योंकि सच में इसका कैमरा जो है ना उस लायक नहीं है कि आप इससे बहुत अच्छा फ़ोटो कैप्चर करो या video रिकॉर्ड करो। ऑल्दो ये स्मार्टफोन से आप फोर के में video रिकॉर्ड कर सकते हो इसके रेयर कैमरे से। अगर इसके फ्रंट कैमरा और रेयर कैमरे के फ़ोटो को अगर आप देखो ना तो आपको इसका फ्रंट कैमरा ज़्यादा अच्छा लगेगा। लो लाइट में भी ये ठीक ठाक काम कर लेता है, बट इसका रेयर कैमरे का क्वालिटी मुझे उतना अच्छा नहीं लगा, सच में थोड़ा बेकार है। लो लाइट में और भी ज़्यादा बेकार हो जाता है, और डे लाइट में फ़ोटो अगर कैप्चर कर लेता है तो डिटेल्स उतने अच्छे देखने को नहीं मिलते हैं। इसमें आपको कलर का भी इशू थोड़ा बहुत देखने को मिल जाएगा और video में स्टेबिलिटी का भी इशू आपको देखने को मिल जाएगा। सो या कैमरे के लिहाज से मुझे ये स्मार्टफोन बहुत ख़राब लगा। Now let's talk about the battery. तो 5000 थाउज़ेंड एम एच की बैटरी के साथ ये स्मार्टफोन आता है और ऑलमोस्ट एक दिन से ज़्यादा आप चला सकते हो अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हो। बट अगर आप गेमिंग वगैरह करोगे ना तो एक दिन से कम ही चलेगा, बट ठीक है, अच्छा खासा आप एक दिन आराम से चला सकते हो, और अगर आप नॉर्मल यूज़र हो तो एक दिन से ज़्यादा ही चलेगा इसका बैटरी। बट जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक चीज़ लगा मुझे इस स्मार्टफोन का वो है कि इस स्मार्टफोन के साथ आपको चार्जर देखने को नहीं मिलता है। आई मीन कम ऑन यार, मतलब पंद्रह हज़ार का स्मार्टफोन है, कम से कम इसके साथ तो आप चार्जर दे ही सकते हो। और उससे भी बुरी बात पता है क्या लगी कि ये लोग अपने चार्जर को तेरह सौ रुपये में बेच रहे हैं। मतलब सबसे पहले आप फ़ोन के लिए पैसा दो, फिर इसके बैक कवर के लिए पैसा दो, और फिर इसके चार्जर को खरीदने के लिए पैसा दो। सो, अगर आपके पास घर में नॉर्मल चार्जर है तो उससे भी आप चार्ज कर सकते हो, और अगर आपको लगता है कि आपको nothing का चार्जर खरीदना चाहिए for the better compatibility, then you can buy the charger. But मेरे ख्याल से वो ओवर प्राइस्ड है, वो उतना ज़्यादा सेंस नहीं बनाता है। सो माय फाइनल कंक्लूजन कि ये स्मार्टफोन आपको बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो देखो, अगर आप एक नया यूआई ट्राई करना चाहते हैं, नया लुक ट्राई करना चाहते हैं, तो इस स्मार्टफोन को डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं। स्मार्टफोन अभी आपको पंद्रह सोलह हज़ार रुपये में आराम से मिल जाएगा, उसके हिसाब से ये स्मार्टफोन बहुत अच्छा है। बट इस video को एक बार फिर से देख लेना और इसके प्रोज एंड कॉन्स को समझ लेना, खास करके इसके कॉन्स को समझ लेना कि इसका कैमरा उतना अच्छा नहीं है, बैक कवर अगर आप बदलते हो बहुत ज़्यादा तो टूटने का चांस है। तो दोस्तों ये थे कुछ प्रोज एंड कॉन्स जो कि मुझे नज़र आया इस स्मार्टफोन के 20-25 दिन की यूसेज में। तो मैंने सारी चीज़ें बता दी है, अब आप खुद डिसाइड कर सकते हो अपने प्रायोरिटी के हिसाब से कि ये स्मार्टफोन आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। बाकी video कैसा लगा प्लीज़ मुझे नीचे comment करके बताना, अच्छा लगे तो video को like करना और चैनल को ज़रूर subscribe कर लेना। That's all about this video. Salam, my name is Shakir and I will see you in the next one.